різicon तो पिचली वीडियो में हमने टेस्टीसरान की है ठ INFORMेंद डिसकॉशन कर ली थी चैने तो इस वीडियो में हम WorksEMs देख लेते हैं कि सबसरेखेल इसकारिए फॉंक्शन होता है फीटल ड्वेलपमेट से स्टार्ट हो जाता है य государáand टीज मैंने बोला था कि शाइल होंड में में इस ट बाद में थे बुरिटी पर फिर स्टाट करोऌटी है ठीड के कि नहीं होती है कि टली पर स्ट में पर इसक है अगर मैल है तो मैल में क्या होता oder मैल की जो क्रॉमोसाम होता है ना जिलो टाइप होगा तो उसमें एक सर्वाइजीन होगा ठीक है मैल में सर्वाइजीन क्या करेगा सर्वाइज प्रूटीन करेगा सर्वाइज प्रूटीन करेगा और सर्वाइज प्रूटीन क्या करती है कि वह आके यानि उस फीटस में जैनि पर एड करेंगी तो क्या वो लिए कि कह स्ट फर्ट इस्ट ट्रोड्यक्ट कुर्वाइड ही टेस्टो चाह अगर हम देख लेते हैं आगर आने पास female यह जो फीटस है इसका जो जीनो टाइप है वो female है तो फीमेल क्या मतलब है उसका जो क्रोमोसों होगा वह X होगा और X क्रोमोसों पर SRYG नहीं होगा यानि नो SRYG होगी तो वह जैनितर रिच पर एक्ट करेगी और क्या कहे कि क्या प्रोडूइस के estrogen और estrogen बा времени क्या करेगा यानि टास टान अगर नहीं होगा तो estrogen होगा तो बार के होगा penis परोड्यूसे होगा gonna पूर्डीस हो फीमेल का जनी लिए प्रोडिउस्व का और फुन वह चीज़ें प्रोड इसमिश्बश भी थी नब क्या है कि यानि कि जो टेस्ट्रोस्ट्ट ग्रोडीयस हुआ है मैल तो क्या करेगा वह नॉम्ही इसकी परडक्शन कर या कि पीनिस की कि प्रडिक्शन कर दो रएगा शवा है प्लस हमारे पास किया है प्रोस्टेट सेमिनल वेजिकल और इन चीजों की प्रोड़क्शन कुणाइब ठीक है अगर एक चीज गाइटन में लिकी हुए है कि यानि के अगर टेस्टोस्टान हम फीमेल को उस वक्ट दे दें यानि कि सपोज एक फीमेल एक फीटस है जिसका यानि जीनो टाइप फीमेल है ठीक है उसके जेनिटर रिच पर उस वक्त हम अगर टेस्टोस्टान के इंजेक्शन दे दें तो हमारे पास फीमेल प्रोटीन होने के बावजूद वो टेस्टोस्टान इस पर एक्ट करेगा यानि जो मैल के हर्मून्स होंगे मैल के हर्मून्स इस पर एक्ट करेंगे और इससे क्या कहाँए तैस्टोसिट्रान प्रोडक्षिं कि अल्दों कि वह यनि के सी मेल का जीनो-टाइप है और टैस्टोसिट्रान-प्रोडक्षिं करवा के वह आगे यह वो मेल-आरगंज की ड्वैलप्मेंट करवाइंगे ठीक है यह हो सकता है अगर दूसरी दर्फ अगर ह होके तो टेस्टोस्ट्रान ने बाकी आर्गन्स को ड्विलप करना था लेकिन अगर टेस्टीस को रिमूव कर दें तो टेस्ट्रान नहीं होगा तो जो चीज डॉमिनिट आ जाएगी वह हमारे पास जैनिकल रिज में यानि के फीमेल आर्गन्स के प्रोडक्शन होगी आल्द हर्वोन यानि क्रोम सांब करता है कि वह मैलकृम संब या फ्रीमेल क्रोम स्वाम है तो कर दें तो ने के पास था इसका रॉल फाइस्टू्स ट्रॉन करोल है यानि के फीट्स में ठीक है उसके फीटस में ही दूसरा रोल हमाने पिस क्या है कि ॐ पाइस तेस्टी ध्यार के यह यह कुद्व थे स्ट क्या मतलब ला रहिए कि जो आप अगर देखें तो कर Metro होता है वह आउट साइड वोडी लाइख करता है यानि जो आड़के साइब करता है इस के इस इंदर्व में याहर बाहर बाहर वा राध में आते हैं याई को साइब को घुर्ट गेस्टेशन के जो लास two to three months होते हैं उन में टेस्टीज ने डिसेंट होना होता है डिसेंट का मतलब है कि वो इंग्वाइनल किनाल से होकर नीचे स्क्रॉटम में आ जाएंगे ठीक है लाइब आ चुके ठीक है और जिनको टेस्टेशन नहीं दिया गया था तो उन में नहीं आ थे तो इससे यह पूफ हो के जो अडिसेंट आफ़ टेस्टीज है उसके लिए टेस्टों सिट्रान क्या है मस्ट है ठीक है यह दो बात हो गई अब तीसी बाती है कि प्राइमरी यह जारा लाइफ में यह करती है तो उन को हम क्या कहते हैं अगर हम 냉दरि सक्ट एमारे पस क्या है कि वाइस का बड़ा हो यह हमारे पास female differentiate करती है इसी तरह हमारे पास pubic hair का जो pattern होता है और axillary hair का जो pattern होता है ठीक है और body का muscular हो जाना यानि यह सब कुछ कहा होता है कि प्यूबर्टी के बाद होता है so after puberty जो भी characteristics आती है उनको हम क्या कहते है secondary sexual characteristics और जो बाइबर्थ आती है यानि बाइबर्थ प्रेजन्ट होती है उनको हम क्या कहते है secondary sexual characteristics sorry secondary primary sexual characteristics ठीक है जो बाइबर्थ होंगी तो बाइबर्थ वाली तो हमने पढ़ लिया था कि जो penis यानि क्लाइट और स्टी मैल में क्लाइट और से स्कॉल्ट है जिनकी development हो रही हो तो उस वाग भी इनके रिस्पॉंसबल क्या होता है टेस्टोस रान होता है ठीक है तो सेक्ट ऐसे सेक्च्ष मठी के लिए के बोड़ी की पूरिया पूरी को इस तरह बनाता है कि कre वह ही मैल से बिलकुरी डिफरेंशियेट हो जाये लाइक या के जो मैल होता है कर उसके जो मसल्स होता है मसल को ड्वालब कर वाता है इसके आलावा स्रेक्टिक्ट्स्माइः आता है कि जो हमारे पास मेल होता है Whether तored को जाता है ठीक है तो फीमिल भी डोस्टे चली जाए गिया अलगालग से ठीकर तो कि यानि कि जो होंगे उन में रेड बलर सेल ज्यादा होंगे मैल के मसल्स मदबूत होंगे ठीक है यह सारी करेक्टिस्टुक्स आएंगी और किसकी वज़ साथ हैं टेस्टोस्टान की प्रोड़क्शन की वज़ से आती है ठीक है तो यह हो गया उसके बाद हम देखते हैं कि य को कि इस्ट्रीबीशन होते हैं रहे हम मेल में यह कहाँ कहाँ खाल में होते हैं सबसे पहले हमारे या निया यानि जो होता है उसके उपर होते हैं और वाज वकात वह वह अंबलाइकस तक होते हैं ठीक है तो यह हो गया उसके बाद हमारे पस क्या है के चेस्ट पे हैर होते हैं ठीक है इन्हेर की डिस्ट्टिबिशन की इसके वैसे टेस्टोस्रांड की वैसे ठीक है उसके बाद एक्ज स्टिक्स होंगी किसी वैसे होगी एंड्रोजेंस की वाज़े से होंगी और यहां सबसे जो मॉस्ट इड्रोजेंट हम बात करते हैं तो अच्छा एक बाची जाद रखें कि जो हमारी पास स्ट्रॉस्ट है वह जब टिशू तक पहुंचता है ना यारी टार्गर्ट टिशू ठिक है टेस्टो स्टा टार्गर्ट टिशू में एंटर होके तो इस वे एक अबिए उसको इसे को तेको करेंगा इसको कनवाइट कर देगा हाई हाईडर तेस्टॉस्टॉस्टाथ और जो 9090 इपर्सन पर पर शॉटिया ह्था डियस्या की आप्ट किसक्राइट वाइसा फंक्षन आब करता बहाइऑNow करता है और कुछ हैं हमारा पस मेलडियर है और यानि मेल में बियर होती है वह पोभी टेस्टो इस की उते हैं यह सारे जो हैं भी इसकर बेख्स करे होता है ठीक है उसके बालीज पैटनर ठीक है जो बारणिस होती है ना अच्छे टेस्टो पैट्टॉस तरह गजादा होगा तो क्या होगा कि बाड़नेस नहीं होगी जिन में टेस्टो सिट्रान होता है उन्हें जिन में टेस्टो सिट्रान नहीं होगा उन्हें बाड़नेस होगी ठीक है तो बाड़नेस के लिए टू सेक्टर इस मौसबल होते हैं ठीक है यानि बाड़नेस के लिए एक मारपस क्या होत ना आन फंक्शन होते हैं कि अनफंचनल होंगे तो उन्में बायलनिस नहीं हो ठीक है यह यानि में से बालनेस होती है ठीवे बालनेस होगी फिर भी जिन लोगे में नहीं होगी तो लाजमी नहीं है कि टेस्टोस्टान जिन लोगा में ज्यादा प्रोड्यूस हो रहे तो ने बालनेस ही तो आउट दा जो बोड़ी है उसका मैस को इंक्रीज करता है तो जो लेरिंग्स है उसका मैस को भी इंक्रीज करेगा ठीक है और लेरिंग्स के मसल्स का मैस ज्यादा होगा और जिसके वैसे हमाने पस क्या होगा यानि क्या होगी थिक होता की इलगी मौटी हो करता है अगर हम मैल की कि होती है और हार्ड होती है तो यह किस्कि वाइस होए एक ते तिकनिस अफ्टा स्किन के स्की वाइस होती है या लिए स्टोस्टां की वाज़ां से होती है और मेल इस वाज़े से क्या होते हैं और अगर हम थेक्ष आपस कि बिक्षट जो आ टेस्टोस्टान है वह प्रोटीन की डिपकुजिशन ट्रौडी स्ट्रिक करता है मस्सल्स में करता है अब स्किन के नीचे भी यानि के प्रोटीन की डिपोजिशन ज्यादा करेगा जिसके वज़से स्किन में भी क्या होगा कि ठिकने साब ILLPTIcion नहीं कि कुंकि मसल में जो मासिट परने होते हैं लेंबॉडी मैस एसे हम कर दे उसके की उसके लिए फूरेंधिन मस्टे ठीक है तो टЕस्ट टोन क्या करता है डिप्रॉडी मश्लПрूटीन यम पर ळीक्रेमे यानि जैदा करता है है एक होता है फैट बोडी में से लीन ठीक है तो यह लीन बोडी में स्कूंट करता है और प्रोटीन डीपूजिशन के वाज़े से हम यानि के बोडी बुस्टर के तोर पर भी एसलीट लेते हैं आलो के साइड एफेट्स जूरूर है ठीक है उसके बाद क्या है कि अगर हम फैसे बॉन हाडनिंग भी होती है और बॉन ड्वैलप्मेंट भी होती है ठीक है तो यह क्या करता है जिन लोगों में टेस्टोस्टार्ण के प्रोड़क्शन ज्यादा और यह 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 ट्यूमर होता है तो ओद में उनकी बॉन्स करते हैं बहुत बड़ी-बड़ी होंगी औ लाइक हो सबती है ठीक है अगया हम आब बैजल म क्रइच को देखें तो बैजल मेटमोलिक को यह करता है ननि कि जो फिफटी तु ट्वाइर्टी पर्सन बैजलflower मेट पोल्खवा उसको कर सकता है बाही हम आर वे सीज के देखें जो लास्ट फिक्टर है हमारे पास इसके इसके लाव जो एलेक्ट वाला है वह भी देख रहते हैं ठीक है आर्बी सीज नार्मली भी हम यह देखते हैं कि मेल में आर्बी सीज क्या होता है सेवन लेक इमाउट ज्यादा होते हैं यानि फीमेल से नार्मली भी ज्यादा होते है तो वो किसके वाइसे होते हैं टेस्टो से चान क्या करता है और यह की प्रोडक्शन ज्यादा करता है और यह की प्रोडक्शन ज्यादा करना अभी तक कोई क्लियर कट मेकानिजम नहीं आया या यह इन डायरेक्ली नहीं करता डायरेक्ली का मतलब है कि यह डायरेक्ली जो किड एफट कर देट रहे फुर्टना कि जा कि अर्बसी डाय के छो फोते हैं वह इन डायक्स को पॉड़क्शन जादा तर ठीग है घूझ है अफ़ाट यह अधर होगा है कि क्या है कि होता है होता यह से घ्राइढ बास तो मैं मेरी लोखिट क家 आशार 250 थे खाल्प्टिको-प्रियों स्ट्राइड रोते हैं गईगा हो झालते हैं तो यह विथ हमारे पास जो टैस्टू सीचान है या बूरा जो तो यह कीम सोड्иш म की रिटेंशन थोड़ी बहुत करवाता है ठीक है तो यह भी उसका रोल है यानि के एलेक्टलाइट बैलेस में भी एक रहता है तो यह थे हमारे पास क्या था कि एफेक्ट्स थे टेस्टुस चान की तो थैंक यू सो मुच पर वाचिंग दिस